फ्रेंड्स, आज हम tyre से एक सोफ़ा बनाएंगे। तो उसके लिए हमें चाहिए एक waste tyre, synthetic rope, glue gun और बाकी और सामान चाहिए जो मैं आपको साथ साथ में बताती जाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने क्या करना है, ग्लू गन को गर्म कर लेना है और रस्सी को इसके ऊपर लगाते जाना है tyre के ऊपर। तो इस तरह से हमने tyre की सारी तरफ रस्सी को रैप करते जाना है ग्लू गन की हेल्प से। My son is helping me and my daughter is shooting us. बस करो। इस तरह से हमने tyre के ऊपर रस्सी लगा ली है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके लिए कुशन बनाएंगे और इसके नीचे हम लेग्स लगाएंगे। तो नेक्स्ट टाइम मैं आपको बताती हूँ कैसे करना है। हमने ये सोफ़ा बना लिया है। tyre के ऊपर हमने rope जो है वो लपेट ली है अच्छे से ग्लू गन की हेल्प से। अब हम इस गैप को फिल करने के लिए क्या करेंगे, मेरे पास ये एक खाली बर्तन है, मैं इसके अंदर इसको डाल दूंगी और इस बर्तन के अंदर हम कोई सॉफ्ट सी कुशन कवर डाल दो या फिर कॉटन डाल दो और उसके ऊपर हम ये गद्दी रखेंगे। तो इसको बनाने के लिए मैंने क्या किया था, मेरे पास एक ऐसी स्क्वायर शेप ओल्ड फोम पड़ी थी, तो मैंने इसको सीजर्स और कटर की हेल्प से गोल काट लिया है, बिल्कुल इसके बराबर का। और इसका कवर सीने के लिए हमने क्या किया है, इसके बराबर का ही दो डबल लेयर्ड हमने कपड़ा काटना है, फिर उसको सिलना है। जैसे ये डबल मैंने काट लिया है और इसके साइड पे हम ये पट्टी लगाएंगे और फिर इसका कुशन तैयार करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो देखिए, इस गोल कपड़े के साथ हमने ये पट्टी को जोड़ देना है, गोल गोल ही हमने इसको सिलते जाना है।
इस तरह से हमने एक लेयर के साथ हमने ये पट्टी लगा ली है। अब जो नेक्स्ट हम सिलेंगे, अब हम इसको इसके ऊपर रखेंगे और इस पट्टी के साथ अब हम इसको सिलाई लगाएंगे। देखिए ऐसे। और इस तरह से हमने ये कुशन बना लिया है। अब हम इसके ऊपर रखेंगे इसको। अब इसके साथ हम छोटी गद्दी बनाएंगे ट्रायंगुलर शेप, तो इसकी वीडियो मैं जल्दी आपके साथ शेयर करूँगी। ऐसे। तो ट्रायंगुलर कुशन बनाने के लिए हमने इसको ऐसे काट लेना है ट्रायंगुलर शेप में और इस साइडों से सील लेना है। तीन साइडों से हम सिल लेंगे इसको। बस थोड़ी सी स्पेस छोड़ेंगे जिसके अंदर हम कॉटन डाल सकें और इसको फिल कर सकें। तो इसको सिल लेंगे। तो इस तरह से हम ड्रिल के साथ होल कर लेंगे। आप कारपेट के ऊपर कोई पुराना कपड़ा रख सकते हैं जिससे सारी गंदगी जो है वो कपड़े के ऊपर ही गिरे, कारपेट गंदा ना हो।
गोवा भी और बाहर कहाँ से आते हैं।
से हमने सोफ़ा को चारों लेग्स लगा लिए। अब हम इसको उल्टा करेंगे ऐसे। तो ये जो बर्तन इसमें डाल देंगे, अगर आप चाहें तो इसको पेंट भी कर सकते हैं गोल्डन सिल्वर जैसी आपकी इच्छा है। हम इसको इसके अंदर डाल देंगे। तो इसके अंदर आप कुछ भी डाल सकते हैं, स्पेयर गद्दी या कुछ भी आपके पास है। तो फिलहाल मैं ये टॉवल ही डाल देती हूँ, उसके बाद मैं देखती हूँ उसमें क्या डालना है। टेम्परेरी मैं ये डाल देती हूँ और इसके ऊपर ये। तो अब आप बताइए कैसा लग रहा है।
तो ये जो है सोफ़ा, ये मैंने अपने ड्राइंग रूम के लिए बनाया है। इसके कलर्स भी मैंने उसके कलर, ड्राइंग रूम के कलर के अकॉर्डिंग ही चूज़ किए थे। तो ये जो कॉम्बिनेशन है, ये सारे कॉम्बिनेशन मैं अपने ड्राइंग रूम में करवाने वाली हूँ। तो अभी वहाँ पे रेनोवेशन चल रही है, तो इसलिए इसको मैं यहीं रखूँगी। तो जब वहाँ पे हम अपना ड्राइंग रूम डेकोरेट करेंगे तो तब इसको वहाँ पे शिफ्ट कर लेंगे। तो मैं आपको बताती हूँ कैसा लगेगा। ये मैंने ट्रायंगुलर पिलोज भी बनाए हैं, कुशन्स। तो अब आपको बताती हूँ, ये ऐसा लगेगा। इसके साथ आप कोई भी कॉम्बिनेशन जो आपको अच्छा लगे तो वो रख सकते हैं। देखिए, वेरी स्टर्डी, इस पर हम बैठ भी सकते हैं। वाओ, कंफर्टेबल। <laughs> तो दोस्तों ज़रूर बताइएगा आपको ये सोफ़ा कैसा लगा। Do like and subscribe my channel please. Thank you.